कि आप यह पर रहे हैं तो हम जो पढ़ रहे थे वह हमारी मैज की क्लास हैं मैज की क्लास में हमने जो पढ़ा था वह आपका था वन से लेके हंड्रेड तक का रोमन नमबर हमने एक से लेके सो तक के रोमन नमबर को पढ़ लिया है हमने क्या पढ़ा है रोमन नमबर वन से हंड्रेड तक आज हम क्या पढ़ेंगे तो वन हंड्रेड वन से लेके फाइस हंड्रेड तक के रोमन नमबर को आज क्लियर करेंगे तो आई होप किसी को कहीं परसानी तो होगी नहीं तो क्लास को हम कंटिनियस करते हैं हमने जो पढ़ा हो हमने पढ़ा पर पहले बार रिविजन करते भी आगे बढ़ते हैं ठीक है जैसे मालो 39 है 96 है 64 है और 48 है आब इसका रोमर नमढर हमें पता करना है ठीक है तो रोमर नमढर पता है आपको 5 को हम कभी 3 से उपर बार नहीं लेसकते यह एक स्कांट इस उपर नहीं सकते aan 10, 20, ठीक है 39 का होता है 30 प्लस 9 है ना 39 यही होता है 30 का क्या होता है X X X और 9 का क्या होता है I X है ना जिसका हो जाएगा 3 बार X और I X clear है आगे देखो 96 सबसे पहले होगा 90 यनि कि 90 प्लस 6 90 का क्या होता है आपको पता है 100 का C होता है 100 मेंसे कितना माइनस कर दे कि 90 आजाए 10 और 10 को कहां लिखेंगे पहले लिखेंगे यह हो जाएगा 100 और 100 मेंसे 10 ग्या 90 आप लिखो 6 का क्या होता है V iy और I मैंने इसके पहले की class में पूरा detail पढ़ाया है 1 से लेके 100 तक के पूरे रोमा नमबर तो मैं चाहती हूँ आप इस क्लास को देखने से पहले इसके पहले वाली क्लास को जरूर देख रेना क्योंकि मैंने 1 से लेके 100 तक के रोमा नमबर के जो rules regulation है वो सारे के सारे करवा दिये है इसमें कोई problem आपको नहीं आएगी चलो आप क्या है 64 आपको पता है 60 का मतलब होता है 50 प्लस 10 प्लस 4 है ना 50 का क्या होता है L होता है 10 का क्या होता है X होता है 4 का क्या होता है IV होता है आगे देखिए 48 का होता है 44 प्लस 8 है ना 40 का क्या होता है L का होता है 50 50 में से 10 गया यानि minus हुआ यानि XL और 8 का होता है V और 3 बार I यह हो गया 48 का तो यह आपका 100 तक का बहुत साई चीजें हैं 1 से लेके 100 तक का लेकि मैंने 1 by 1 करके सब कुछ क्लियर कर आया है थो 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 करके अब आगे पढ़ते हैं हानने बहुत अच्छी से पता है कि 100 का रोमर नमबर होता है ठीक है भी लिखेंगे 100 का रोमर नमबर क्या होता है clear है मालो हमें निकालना है 128 का रोमर नमबर तो सबसे पहले This करने से पहले सबसे पहले configuration कर लिते हैं यानि 1 1 के बाद 2 digit थे दो जीरो फिर क्या है टू टू के बाद वन डिजित है वन जीरो फिर लिख दिया एट ठीक है हंडेड में 20 और प्लस एट करोगे तो वन हने 28 आ जाएगा क्लियर है अब इसका निकालेंगे रोमन नमबर सो का क्या होता है सी होता है ट्वेंटी का क्या होता है दो बार एक्स होता है और एट का क्या होता है वी और तीन बार आई क्लियर है अब इसका फाइनल कर लिजी अपका हो जाएगा प्लस हटा दो सी दबल एक्स वी और तीन बार आई यह हो गया 128 का आया समझ में यह 128 का हो गय ठीक, अब मालों हमें निकालना है, रोमन नमबर लिखना है 101 का, ठीक है, जिसे 101 है, 102 है, 103 है, 104 है, 105, 106, 107, 108, 109 और 110, आपको पता है 100 का क्या होता है, C होता है, और 1 का क्या होता है, यानि C, I, रबर क्या हो गया है 101, इसका क्या हो जाएगा C, डबल आई, इसका C, पीपल आई, इसका हो जाएगा C, I, V, इसका C, और V, I, ठीक, 7 का C, V, डबल आई, C, V, तीन बर आई, C, I, F, और 10 का हो जाए C, तो वन सेलेक्ट वन सेलेके यह उसी प्रकार से बनेगा जिस प्रकार से हमसे आप तक है तो सब ऐसी करना है अब देखो क्या है माल लो कि दे दिया 157 पर रोमन नमबर बनाओ इससे करने से पहले सबसे पहले इस सब uxplenation कर लो ठीक है 1 लिखो 1 के बाद 2 डिजिते 2 जीरो हाइक के बाद 1 डिजिते 1 जीरो इसे हमने explain कर दिया अब बस इसका रोमर नमबर लिख दो 100 का क्या होता है सी 50 का क्या होता है एल और 7 का क्या होता है वी डबल आई आप क्या करना यह प्लस को अट आगेना है लोग खामों खा मैंसे दरते हैं मैंसे दरने की कुछ उवत नहीं है तो यह रहां आपका रोमर नुमर कहां से तो 100 से मैंने स्टार्ट कर दिया है इसी प्रकार से बनेगा ठीक है आज आप अब मैं आपको लिखवा दे रही हूं एक बार फिर से और ताकि आप 200 तक का क्लियर कर लो ठीक है अब मालों आपको निकालना है 110 का यह 120 का यह 130 का 140 का, 150 का, 160 का, 170 का, 180 का, 190 का और 200 का क्या रोमर नुमर 110, C किसका हुआ, 100 का और 10 का क्या होता है, X 120, C और दो बार X इसका C और 3 बार X, 30 का क्या होता है, 3 बार X, 3 हो गया C, 40 का क्या हो गया, X, L 50 क्यों हो जाएगा, C और L, इसका, C, L, X, C, L, 2 बार X, C, L, 3 बार X अच्छे, 200 का क्या होगा, 200 का मतलब होता है, 100 प्लस 100, आया स्वाज में, यानि, C, प्लस C, इसक्वल टू, डबल C, यानि, 2 बार C लिख दोगे, तो इसका अंसर हो जाएगा, 200, ठीक है, तो 200 का होगा, दो बार C, अच्छे, 190 का क्या होगा, 100 का C होता है, 90 का क्या होता है, X, C, खत्म, हैना, सिंपल, यह होगा, 200 का, ठीक, इसी तरीके से सारे के सारे रोम मनबर हम सीखेंगे, 200 तक का क्लियर हुआ, अब आगे देखों, 200, 1 का क्या होगा, वही होगा, 200 का दो बार C और 1 का आई, जैसे 1 से रहे के 100 तक बनाते हो, ठीक है, अब 210 का देखों, 220, 230, 240, 250, 260, 270, 280, 290, और 300, ठीक है, अब इसका रोम मनबर हम सीखेंगे, आज ही हमें सीखना है, 500 तक के रोमान नमबर, ठीक है, तो सीजे तुम्हें क्या से क्लियर हो रही होंगी सबको, रोम तो किसी कहीं हो नहीं रहा होगा, है न, आजा, ठीक है, तो कंटीनियस करते हैं क्लास को, ठीक, 210, यानि की 200 का मतलब होता है, दो बार, तो लिख दिया हम इसमें 200 का 2 बार, गोबा सी और 20 का दो बार, एक, 230 का 2 बार, और 30 का 1, 2, 3, 240 का 2 बार, और 40 का क्या होता है, एल, उसके पहले होगा एक, जो इसके पहले की क्लास में हमने पढ़ लिया है, 250 का 2 bar C और L 260 का L और X इसमें 2 bar C L 2 bar X इसमें 2 bar C L और 3 bar X 300 का होता है 1, 2, 3 याद रहे X को हम 3 bar लिख सकते हैं इस से उपर नहीं लिख सकते हैं C को भी हम केवल 3 bar लिख सकते हैं C को भी 3 bar लिख सकते हैं 3 bar से उपर नहीं लिख सकते हैं इस से उपर नहीं है आप 4 bar लिख जो 5 bar लिख दो अब 90 का 200 का क्या हो जाए 2 bar C 90 का क्या हो गया X और C यह आपका पुड़ा कमप्लेट हुआ 300 का Roman नहीं clear है चलो आगे बते हैं अब 400 का देखो, 500 तक का देखो, ठीक? 310, 320, 330, 340, 350 360, 370, 380, 390, और यह रहा 400, ठीक है? अब इंका क्या बनाना है? हमको इंका बनाना है, रोमन नमबर, ठीक? मैंने आपको बताया था, 300 का होता है, 3 बार 3, ठीक है? तो फुस्टे पहले, 300, 10 का मतलब हुआ, 300 में 10 प्लस कर दो, यही तो हुआ? तो 300 का क्या होता है, 3 बार C और 10 का क्या होता है? X, यहनि इसका अंसर होगा 3 बार C और 10 का होगया X 320 का 3 बार C और 2 बार X इसका होगया 3 बार C और 3 बार X क्लियर है 40 का 3 बार C और X L जिसका हो गया 3 बार C और L इसका दो तो से सिर्ष्टी का 3 बार C L X 3 बार C L और double X इसमें हो गया 3 बार C L और 3 बार X 90 का हो गया 3 बार C और क्या हन्तिका होता है झीद Kathy क्योंकि हम चाल भास सी लiblyके नहीं और हम चाल भास सी लिखेंंगे तो भाई ये unAPP गलत है क्योंकिि कभी भी रॉमर नाम्बर में ती Αुपर नहीं लिखते हैं तो लीखेंगे क्या हो पहले पथ करना होगा कि 500 का होता क्या है तो याद रखना 500 का रोमर नंबर होता है यह दिमाग के बिल्कुल खिक्स कर लो डी जो होता है वो 500 का होता है क्या रोमर नंबर अब 500 में से कितना माइनस कर दोगे कि 400 आ जाएगा तो सीधी सी बात है 500 में से अगर 100 माइनस कर दो तो 400 आ जाएगा है नहीं क करने का मतलब है अगर आपके पास पान्सों रुपय है और सो रुपय आपने खर्च कर दिये तो आपके पास चार्श रुपय बचेएगा ठीकिए आपको पताहे क्या कि पान्सों का होता है डी और collaboration से सव क्या करना हैं वाइन कईदयि तो माइने समय से इसमें साफ लिखते से सोव माइनस करना है तो माइनस हमें से इधर की साइड लिखते हैं यहां हो जाएगा सी यहीं सी डी किसका होता है 400 का होता है अब चलते हैं 400 से लेकर 500 410, 420, 430, 440, 450 460, 470, 480, 490 और यह हो गया 500 तीक है अब इसका रोमा नमर लिखते हैं आपको पता है 400 का क्या होता है 400 का होता है सी डी क्लियर है और 10 का क्या होगा एक यानि से क्या हो गया 400 और प्लस एक से हो गया यानि 400 में हम 10 प्लस कर देंगे तो 400 ते हमारा हो जाए यह हो गया 400 का 400 का हो गया c d और 20 का हो गया दो बार एक 430 का हो गया c d और तीन बार एक C, D, 40 का हो गया X और L 50 का हो गया C, D, L इसमें हो जाएगा C, D, L और L ठीक है, इसमें जाएगा C, D, L और 2 बार L इसमें हो जाएगा C, D, L, 3 बार L इसमें हो जाएगा C, D, और 90 का हो जाएगा 90 क्या होता है? X, C और डारेक्ट फाइब का होगा ठीक है फाइब का फाइफ खाइफ यह आपका रोमा नंबर फाइफ तक का है फाइफ हंडिटा कितना होता है एतना चीजे प्लियर होगी है ना इतनी चीजे तो आपको सम्झ में आई गई होंगी अब कल में इसके अधार पर और भी सो काने सा कर्Sheet लाएटल की चाहते हैं तो चाल के थोड़ी दॉट के लिए हुल हांड है हम ईक पाघए से स्टार्ट किया था और हम कहां तक चलेंगे और यही डिए से बसे स्ट हम आंग एक ज्योर में डिख नहीं तक हमे खंचका हो तियागे झाल